Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman Thakur. आज की वीडियो में हम बात करेंगे जनरल insurance अंडरराइटिंग IC 45 के चैप्टर नंबर 10 की। तो फ्रेंड्स, चैप्टर नंबर 10 का नाम है protection of policy holders interest. तो देखिए, जैसे कि नाम से पता चल रहा है, पॉलिसी होल्डर के इंटरेस्ट की कैसे रक्षा की जाए, या फिर सिंपल शब्दों में आप समझ सकते हैं कि insurance लेने वाले जो ग्राहक रहते हैं, पॉलिसी होल्डर्स रहते हैं, उनके हितों की रक्षा कैसे की जाए। तो आज का जो टॉपिक कवर होने वाला है वो है protection of policy holders interest regulations issued by IRDAI। तो IRDAI के द्वारा जो रूल्स और रेगुलेशंस इशू किए जाते हैं जिनसे कि पॉलिसी होल्डर्स के इंटरेस्ट की प्रोटेक्शन की जा सके, उनके हितों की रक्षा की जा सके, वो आज का चैप्टर हमारा बताएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। First of all, insurers have the duty of protecting interest of policy holders. तो देखिए, जो इंश्योरर्स रहते हैं यानी कि insurance कंपनी होती है, उसकी ये ड्यूटी रहती है कि पॉलिसी होल्डर्स के हितों की रक्षा की जाए। Such a duty is also cast on underwriters whilst the underwriting. और ये ड्यूटी जो है ना, ये अंडरराइटर, अंडरराइटर की भी रहती है, क्योंकि और कब रहती है, जब वो अंडरराइटिंग कर रहा होता है। Apart from file and use and related guidelines from the regulator, an important regulations to be compiled with particularly a technical wing of insurer is the Protection of Policy Holders Interest Regulations 2002. तो देखिए, वैसे तो रेगुलेटर के द्वारा फाइल एंड यूज गाइडलाइंस दी गई हैं और अदर भी गाइडलाइंस दी गई हैं, पर इन सभी के को कंसीडर करते हुए जो मेन एक आ, हम कह सकते हैं कि रूल दिया गया है, रेगुलेशन दिया गया है, वो है protection of policy holders interest 2002। तो ये एक ऐसा रेगुलेशन है जिसमें कि मेनली बताया गया है कि जो भी insurance कंपनी रहेगी उनकी क्या-क्या ड्यूटीज रहेंगी ताकि पॉलिसी होल्डर्स के हितों की रक्षा की जा सके। अब आप देख रहे हैं कि ये जो IRDA protection of policy holders interest regulation 2002 है, ये किन किन चीजों को, किन किन पॉइंट्स को कवर करता है। तो देखिए, इसमें बताया गया है point of sale, then proposal for the insurance, grievance redressal procedure इसमें बहुत अच्छे से कंसीडर किया गया है, matters to be stated in the life insurance policy, then matters to be stated in the general insurance policy. मतलब इसमें लाइफ insurance पॉलिसी और जनरल insurance पॉलिसी दोनों में, दोनों के लिए ही, मतलब जो दोनों के ही ग्राहक रहेंगे ना, उनके इंटरेस्ट की बात की गई है। Claims procedure in respect of life insurance policy, then claim procedure in respect of general insurance policy, उसके बाद पॉलिसी सर्विसिंग की बात की गई है और साथ में जनरल गाइडलाइंस भी दी गई हैं। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि जो protection of policy holders interest regulation 2002 है वो ये सारे पॉइंट्स को कवर करता है। सबसे पहले बात करेंगे पॉइंट ऑफ सेल। तो पॉइंट ऑफ सेल में आ जाता है first of all prospectus. A prospectus of any insurance product shall clearly, अब देखिए कि वैसे तो I think आप सभी जानते हैं कि प्रोस्पेक्टस क्या है, पर कॉमनली या फिर एक हम कह सकते हैं कि क्विक रिवीजन के तौर पे प्रोस्पेक्टस क्या रहता है कि जब भी कोई भी insurance कंपनी अपना कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च करती है, चाहे वो लाइफ insurance कंपनी हो या फिर जनरल insurance कंपनी हो, तो उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग एक ऐसी हम कह सकते हैं कि उनकी तरफ से बुकलेट या फिर कोई लीफलेट या कुछ भी इस तरह का एक हम कह सकते हैं कि इंफॉर्मेटिव डॉक्यूमेंट पेश किया जाता है, डेवलप किया जाता है, जो कि प्रोडक्ट के बारे में पूरी जानकारी हमें देता है। तो इसी तरह से यहाँ पे बताया गया है कि prospectus of any insurance product shall clearly, क्या क्या क्लियरली हमें बताएगा या बताना चाहिए, वो है state the scope of benefit, क्या क्या बेनिफिट्स रहेंगे, state the extent of insurance cover, कितना insurance कवर है, क्या एक्सटेंट है वो उसका, then explain the warranties, exceptions, conditions of insurance covers, क्या क्या वारंटीज हैं, एक्सेप्शंस हैं और कंडीशंस क्या होंगी इस insurance कवर में। Clearly spell out the allowable riders और riders on the product with regard to their scope of benefit. साथ ही साथ पूरी तरह ये जानकारी दे कि क्या क्या राइडर्स मिलेंगे इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में और जो राइडर्स होंगे उनके क्या क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मेन कंटेंट्स बताए गए हैं प्रोस्पेक्टस के, तो ये कंटेंट्स हैं scope of benefits, then extent of insurance cover, explain the warranties, exceptions and conditions and riders and their scope of benefits. तो ये मेन कंटेंट्स रहते हैं किसी भी प्रोस्पेक्टस के। अब देखिए प्रोस्पेक्टस के बारे में तो आप जान गए कि प्रोस्पेक्टस एक ऐसा डॉक्यूमेंट रहता है जिसमें कि प्रोडक्ट की पूरी जानकारी रहती है। अब आपका जो ग्राहक था, आपने प्रोस्पेक्टस के थ्रू प्रोडक्ट की पूरी नॉलेज उसे दे दी। अब अगर वो insurance खरीदने में इंटरेस्ट दिखाता है तो यानी कि प्रपोजल तैयार करना पड़ेगा insurance का, है ना। और जब प्रपोजल तैयार करना होता है ना, तो सबसे पहला स्टेप क्या रहता है, प्रपोजल फॉर्म। तो अब जानते हैं प्रपोजल फॉर्म के बारे में यहाँ पे क्या बताया गया है। A proposal for grant of cover for general insurance business is necessary. तो देखिए जनरल insurance बिजनेस के लिए जो प्रपोजल रहेगा कवर प्रोवाइड करने के लिए बहुत जरूरी है। अब एक्सेप्ट कहा गया है, ये ध्यान रखना है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि except in case of marine insurance cover Where current market practices do not insist on a written proposal form. तो देखिए कि ये जो रिटन प्रपोजल फॉर्म है वो कहाँ पर काम नहीं कर रहा है, मरीन insurance बिजनेस में, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है आपने। अब अगला जो पॉइंट है ये बता रहा है कि where proposal form is not used, कहाँ पर प्रपोजल फॉर्म जो है वो नहीं यूज होता है। Where a proposal form is not used, the insurer shall record information obtained orally or in writing and confirm it within period of 15 days thereof with the proposer and incorporate this information in its cover note or policy. तो देखिए प्रपोजल कहाँ पर यूज नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे बताया गया है कि अगर प्रपोजल नहीं यूज हो रहा है तो इंश्योरर का जो काम है ना वो क्या है कि जो भी हमारा प्रपोजर है उससे पूरी जानकारी ली जाए, कंफर्मेशन दी जाए विद इन 15 डेज, ठीक है, और उसके बाद उसी जानकारी के थ्रू जो है कवर नोट और पॉलिसी जो है वो दी जाएगी, मतलब उस जानकारी पर ही ये कवर नोट या फिर पॉलिसी दी जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है processing of the proposal. Proposal की जो प्रोसेसिंग है वो किस तरह से होगी। Proposal shall be processed by insurer with speed and efficiency and all the decisions thereof shall be communicated in writing to the proposer within a reasonable period not exceeding 15 days from the receipt of proposal by the insurer. तो देखिए जब जो प्रपोजल तैयार हो गया, अब इसकी जो प्रोसेसिंग है ना इंश्योरर को ना बहुत स्पीड से करनी है। अब उसको जो उस प्रपोजल की जो कम्युनिकेशन है ना वो प्रपोजर के साथ भी करनी है, और कितने दिन मैक्सिमम हो जाना चाहिए, 15 दिन के अंदर अंदर ये प्रोसेस हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसमें आपने ये जो डेज वाला काम दिया हुआ है ना इनको याद रखना है, इनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ग्रीवेंस रिड्रेसल प्रोसीजर। देखिए ग्रीवेंस रिड्रेसल प्रोसीजर क्या है कि ये रहता है कि जो हम हिंदी में इसे कहते हैं शिकायत निवारण तंत्र, यानी कि अगर आपके ग्राहकों को कुछ शिकायत है, कुछ प्रॉब्लम है रिगार्डिंग insurance पॉलिसी, तो उसको दूर करने के लिए insurance में बनाया गया है ग्रीवेंस रिड्रेसल प्रोसीजर। बैंक्स में आप जाते हैं तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा जनरली लगे रहते हैं बोर्ड, वहाँ पे बताया होता है कि आरबीआई के थ्रू आप ग्रीवेंस रिड्रेसल करवा सकते हैं, वो रहता है पर बैंकिंग का। अभी हम बात कर रहे हैं किसका, insurance का, है ना। तो अब जानते हैं कि क्या है grievance redressal mechanism. The regulations stipulate the that every insurer shall have a place proper, uh, procedure and effective mechanism to address complaints and grievance of policyholders. तो अब यहाँ पे बताया गया है कि जो रेगुलेशंस है ना वो कहती हैं कि हर एक इंश्योरर को एक ऐसा प्रोसीजर प्रॉपर, uh, मैकेनिज्म बनाना चाहिए जिससे कि पॉलिसी होल्डर्स की जो भी कंप्लेंट्स हैं उनका, उनका सोल्यूशन किया जा सके। Grievances shall be addressed efficiently with speed, और ये जो शिकायतें हैं इनकी फटाफट से निपटारा होना बहुत जरूरी रहता है, ये भी रेगुलेशंस में बताया गया है।
अब हम बात करेंगे insurance ऑम्बड्समैन की। देखिए क्या रहता है कि पहले, पहले मीन्स उन्नीस सौ अठानवे से पहले जो insurance से रिलेटेड जितनी भी कंप्लेंट्स हुआ करती थी ना, क्योंकि देखिए insurance जो है ये एक प्रोडक्ट है, है ना, और जो प्रोडक्ट्स के रिगार्डिंग ग्राहकों को समस्या होती थी तो उसके लिए कहाँ जाते हैं सभी लोग, कंज्यूमर कोर्ट में जाते हैं। तो कंज्यूमर कोर्ट में जाया करते थे, पर कंज्यूमर कोर्ट्स में तो ऑलरेडी इतना रश रहता है, है ना। तो इस बात का ध्यान दिया गया, इस बात को सोचा गया कि ऐसा क्या किया जाए ताकि जो insurance की प्रॉब्लम्स है, insurance से रिलेटेड पॉलिसी होल्डर्स की जो प्रॉब्लम्स है, उनको अलग से उनका सोल्यूशन दिया जाए। तो 1998 में यानी कि 1998 में insurance ऑम्बड्समैन, जिसे कि हिंदी में हम क्या कहते हैं, बीमा लोकपाल कहते हैं, है ना, उसका गठन किया गया ताकि जो insurance से रिलेटेड केसेस है ना वो insurance ऑम्बड्समैन में सुने जा सके और उनका निपटारा किया जा सके। ठीक है, तो अब यहाँ पे बताया गया है the information in respect of insurance ombudsman shall be communicated to policy holder along with the policy document and as may be found necessary. The system of insurance ombudsman has been put in terms of Rules of Public Grievance 1998 notified by Government of India. Ombudsman entertains grievances pertaining to personal line insurance. मतलब यहाँ पे ना जो पॉलिसी होल्डर रहता है ना, पर्सनली जाके कंप्लेंट कर सकता है, किसी वकील की आवश्यकता नहीं रहती, एडवोकेट की आवश्यकता नहीं रहती, कोई फीस नहीं देनी पड़ती, सिंपल कागज पे जाके अपनी एप्लीकेशन देके हम अपनी जो भी प्रॉब्लम है वो बता सकते हैं और अकॉर्डिंगली हमें उसका सोल्यूशन जो है वो मिल जाता है। तो ये insurance ऑम्बड्समैन का बहुत बड़ा फायदा है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि content of general insurance policy, general insurance policy के क्या-क्या कंटेंट्स रहते हैं। अब इसमें कंटेंट्स में सबसे पहले बताया गया है कि इंश्योर्ड डिटेल्स, मतलब जो इंश्योर्ड है जिसकी insurance की है उसके डिटेल्स बहुत जरूरी हैं। Then property के डिटेल, जो प्रॉपर्टी जिसकी insurance की गई है उसके details. Then period of insurance, कितने समय के लिए insurance करवाई गई है। Then sum insured and premium details, term and conditions, और उसके बाद ऑब्लिगेशंस ऑफ द इंश्योर्ड। तो ये सारे रहेंगे जनरल insurance पॉलिसी के कंटेंट्स, ये सभी के सभी आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट है जी क्लेम प्रोसीजर। तो क्लेम प्रोसीजर में ना सर्वेयर का बहुत बड़ा रोल रहता है, ठीक है ना। देखिए क्लेम कब आएगा, जब कोई मिस हैपनिंग हो जाएगी। अब जब मिस हैपनिंग हो गई है तो जो भी इंश्योर्ड होगा या पॉलिसी होल्डर होगा वो क्लेम के लिए अप्लाई करेगा। अब कंपनी क्या करती है कि पहले उस क्लेम की ना सारी वेरिफिकेशन की जाती है, सर्वेइंग की जाती है। तो अब वेरिफिकेशन या सर्वे जो है वो कौन करेगा, सर्वेयर ही करेगा। तो उसके लिए सबसे पहला काम क्या रहता है, अपॉइंटमेंट ऑफ अ सर्वेयर।
In case where a surveyor has to be appointed, it shall be so done within 72 hours of receipt of intimation from the insured. अगर मतलब जो अगर मान लीजिए कि कई तो कंपनीज ऐसी होती है ना जहाँ पर सर्वेयर परमानेंट ही होते हैं, अगर मान लीजिए कि सर्वेयर नहीं है, है ना, उसको अपॉइंट करना पड़ रहा है, तो जैसे ही इंश्योर्ड के द्वारा इंफॉर्मेशन मिली है कि भी क्लेम के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन आई है, इंटीमेशन आई है, तो उसके बहत्तर घंटे के अंदर अंदर सर्वेयर अपॉइंट कर देना चाहिए। ये एक तो गाइडलाइन। नेक्स्ट पॉइंट है सबमिशन ऑफ द रिपोर्ट। तो अब यहाँ पर देखिए बताया गया है कि सर्वेयर की ना ये ड्यूटी रहती है कि जब उसे अपॉइंट कर दिया गया है तो अपनी अपॉइंटमेंट के तीस दिन के अंदर अंदर जो है उसने जो भी मतलब रिपोर्ट का सर्वे किया है, रिपोर्ट तैयार की है, वो इंश्योरर को कम्युनिकेट उसने कर देनी है। Then discharge of the claim. Insurer shall dispose of claim within thirty days of receipt of survey report. मतलब सर्वे रिपोर्ट मिलने के तीस दिन बाद जो है इंश्योरर को क्लेम जो है डिस्पोज ऑफ कर देना चाहिए। Any delay in discharging the claim once the offer of settlement has been accepted by the insured shall attract the interest at a rate of 2% above the prevailing bank rate. तो ये आपने सारे पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं। Policy holder servicing, next point है कि पॉलिसी होल्डर्स की सर्विसिंग, सर्विस प्रोवाइड करना इंश्योरर की ड्यूटी रहती है। Regulations prescribe various requirements relating to the policy holder servicing. तो सबसे पहला दिया गया है कि any communication received from the policy holder shall be responded within ten days of its receipt. मतलब अगर पॉलिसी होल्डर की कोई कोई भी मतलब जानकारी लेना चाह रहा है वो, तो दस दिन के अंदर अंदर उसे जवाब देना चाहिए। सच कम्युनिकेशन मे रिलेट टू, अब ये किस किस चीजों से रिलेट हो सकता है। रिकॉर्डिंग चेंज इन एड्रेस, मतलब एड्रेस चेंज करवाना चाहता है वो, डुप्लीकेट पॉलिसी इशू करवाना चाहता है, issue of endorsement under policy noting a change of interest और सम इंश्योर्ड और पेरिल्स इंश्योर्ड, मतलब रिगार्डिंग कोई भी अपने सम इंश्योर्ड, पेरिल्स इंश्योर्ड वगैरह के रिगार्डिंग कोई एंडोर्समेंट की उसकी क्वेरी है तो वो हो गया। Then financial interest of bank वगैरह। तो मतलब ये सारी जानकारियां जो है ना, ये सारी दस दिन के अंदर अंदर जो है इंश्योरर को, इंश्योर्ड को देनी पड़ेंगी, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे कह रहा है these ought to be carried out and responded to within the set time frame. मतलब ये सारी जो जानकारी है ना एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन में उसे देनी होंगी। Insurer shall also give prompt guidance on the procedure for registering a claim. और जब क्लेम रजिस्टर करना है तो भी पूरी गाइडेंस जो है इंश्योरर को देनी होगी, इंश्योर्ड को या फिर उसके नॉमिनीज को। नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉलिसी होल्डर अवेयरनेस की। Protecting the policy holder not only entertain laying down of the regulations and monitoring the companies or agencies involved for the compliance with the provisions, but also uh, proactive role by the way of enhancing awareness among the policyholders regarding their rights and duties. तो देखिए यहाँ पर सिंपली पहला पॉइंट कह रहा है कि पॉलिसी होल्डर्स को प्रोटेक्ट करना, उनके हितों की रक्षा करना, ये सिर्फ एजेंसीज का या इंश्योरर का ही काम नहीं है। पॉलिसी होल्डर को खुद भी अपने राइट्स और ड्यूटीज के प्रति जागरूक होना होगा, ठीक है ना। अगर आप जागरूक ही नहीं हैं, आप में अवेयरनेस ही नहीं है कि मेरे क्या राइट्स हैं, क्या मेरी ड्यूटीज हैं, तो फिर आप उनका बेनिफिट्स जो भी सरकारें या फिर कंपनी आपको देती हैं वो आप ले ही नहीं पाएँगे। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि insurers, the intermediaries and all other stakeholders have responsibility in ensuring that customer get educated in insurance matter so that they may take informed decision. अब यहाँ पे इंश्योरर्स और जो इंटरमीडिएटरीज रहते हैं ना, उनकी भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो कस्टमर्स रहते हैं ना, उन्हें एजुकेट किया जाए रिगार्डिंग insurance मैटर, ताकि वो एक प्रॉपर डिसीजन ले सके। जैसे कि हम देखते हैं ना न्यूज में या फिर टीवी पे या सोशल मीडिया पे अलग-अलग तरह की जागरूक करने वाली जो है एड्स वगैरह आती रहती हैं, तो वो मेनली कस्टमर्स को अवेयर करने के लिए ही होती हैं। अब हम करेंगे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है, The insurer shall communicate all decisions to the proposer within a reasonable period, not exceeding dash from receipt of proposal by the insured. तो बताइए फिर कितना टाइम पीरियड मैक्सिमम रहता है? 3 डेज, 7 डेज, 15 डेज और 30 डेज। तो देखिए इसका राइट आंसर कितना है, 15 डेज। तो option C is the right answer. In claims where surveyor has to be appointed, it shall be so done within dash of receipt of intimation from the insured. तो आपको बताना है कि जब क्लेम की बारी आएगी तो सर्वेयर को कितनी जल्दी, कितने मतलब घंटे के अंदर अंदर जो है अपॉइंट कर लेना पड़ेगा। तो ऑप्शंस हैं 24 घंटे हैं, 48 घंटे हैं, 72 घंटे हैं और 96 यानी कि 96 घंटे हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है 72 hours. Option C is the right answer. Any delay in discharging the claim once the offer of settlement has been accepted by the insured shall attract interest at a rate which is dash above the prevailing bank rate. तो देखिए अगर इंश्योरर के द्वारा जो मतलब क्लेम देने में कुछ देरी हो रही है, इवन इंश्योर्ड जो है वो सेटलमेंट के लिए तैयार भी हो गया है, है ना, और जो इंश्योरर है वो क्लेम देने में देरी कर रहा है, तो जितनी देरी होगी तो जो अमाउंट रहेगा ना उस पे जो भी मतलब प्रिवेलिंग बैंक रेट्स है ना, तो उसके हिसाब से कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है, 1%, 2%, 3% या फिर 4%। तो देखिए इसका राइट आंसर है 2%, option B is the right answer.
Where a proposal form is not used, uh, the insurer shall record information obtained orally or in writing and confirm it within a period of dash thereof with the proposer and incorporate this information in its cover note or policy. तो देखिए अगर प्रपोजल फॉर्म नहीं यूज हो रहा है, है ना, तो जो इंश्योरर है इंफॉर्मेशन लेगा रिटर्न में और उसकी जो जानकारी है कवर नोट के थ्रू दी जाएगी, तो वो जो टाइम पीरियड रहेगा ना वो कितना रहता है, सात दिन, पंद्रह दिन, तीस दिन या फिर पैंतालीस दिन। तो देखिए इसका राइट आंसर है फिफ्टीन डेज यानी कि पंद्रह दिन। Option B is the right answer. Any communication received from a policy holder shall be responded to dash of its receipt. तो देखिए अगर पॉलिसी होल्डर कुछ भी जानकारी लेना चाह रहा है तो उसका जो रिस्पॉन्ड करना होगा कितने दिन के अंदर, ten days, fifteen days, thirty days या फिर फोर्टी फाइव डेज। तो इसका राइट आंसर है जी ten days, within ten days. Option A is the right answer. अब आपको करना है आईजीएमएस एक टर्म रहती है और ये रहती है ऑम्बड्समैन से रिलेटेड, इसकी फुल फॉर्म बतानी है, ठीक है। तो इसकी जो फुल फॉर्म रहती है ना वो होती है integrated grievance management system. Option B is the right answer. What are the contents of prospectus? आपको बताना है कि प्रोस्पेक्टस के ना कंटेंट्स क्या रहते हैं। Scope of benefits, extent of benefits, warranties, exceptions and conditions, riders and their benefits या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए ए बी सी डी ये चारों ही हैं जो कि प्रोस्पेक्टस के कंटेंट्स हैं, तो option E is the right answer. End में है एक बोनस क्वेश्चन जिसका आपको राइट आंसर मुझे कमेंट करके बताना है। The institution of insurance ombudsman in India was established through governing body of insurance councils under dash. तो जो भी इसका राइट आंसर है वो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए। Thanks for watching the video and best of luck.